कि हलो बच्चों कैसे हैं आप सब कि आई होब आला फ्यों आर वेल सो लेट स्टाट टूड़े क्लास टूड़े वी आर गोईंग तूड़े एक्सरसाइज 1.3 तो इनको डिवाइड करने में थ्वड़ा टाइम लगेगा इसलिए वीडियो की लेंद्स ज्यादा ना हो ठिक है बस हमको इनवे बताना आए कि अंट्रमिंटिंग है रिपीटिंग है नांरिपीटिंग है और यहीं से हमें ऐधे का क्षैंट तो चलिए देखे फिर्स्ट्र टनेटिवका का मतलब जिसका end हो जाए आध्यार आंड का मतलब जिसका इंड ना हो repeating का मतलब कि after decimal number research और रिपीट होने लगे जासे 363 6363 россий.This isуска करते ना तो 0.33333 व अंतरगे जहा है। तो पहले तर्मिनेटिंग तो इसका अंसर हो जाएगा टर्मिनेटिंग अब यह वन अपन को जब हम साल करते हैं तो यह आता जिरो पॉइंट जिरो नाइन जिरो नाइन जिरो नाइन ऐसे करके चल जाता है तो जब बार बार जिरो नाइन जिरो नाइन जिरो नाइन जिरो नाइन तो इसके उपर हम रिक्रिंग लगा देते हैं इसको बार भी बोलते हैं और इंग्लिस भी इसको रिक्रिंग बोलते हैं जो नमबर रिपी इसमें सा UAगे में लिखते जाना कर विक्कारव ठीक है और ये terminating terminating and repeating decimal repeating decimal ये हो गया ये 4.125 या लेडी terminate है क्योंकि इसके बाद इसका divination close हो गया तो ये terminating decimal terminating decimal ये 0.230769 अब ये क्या है ये बाद टर्मिनेट होगा इसके आजे इसका divination नहीं हो रहा है तो ये भी हो जाएगा terminating decimal इसके उपर recurring भी है terminating and repeating terminating and repeating है before life और ये उनको पाद के फॉर्म में right कर सकते हैं और जो non-terminating होंगे उनको पाद के फॉर्म में right में नहीं कर सकते हैं ठीक है ये ये भी क्या है terminating and repeating decimal terminating and repeating decimal खीक है terminating and repeating और यह आपको साब दिकरा है terminating terminating decimal easy है बहुत easy है पहले इनको आप divide कर落िजी किसका डिवाइड़ेशन में इंडौर आए कॉषिंट किसका नहीं हो रहा है उसके हिसाब सेमिन को समझ सकते हैं और लिख सकते हैं कि कॉंजर टर्मिलिटिक नान टर्मिलिटिक न यह चलते हैं कुष्टिन नंबर सेकेंड आलसो वेरी ईजी क्वेश्चन नम्बर 2 क्वेश्चन नम्बर 2 इसे गिवन जीरो पॉइंट वन फोर टू एट फाइब से बन रिक्रिंग मतलब यह तोटल यहां से यहां तक कि सारी डिजिट बार बार रिपीट हो रहा है बैसि हमने इस क्यों पर रिक्रिंग लगा दी अब कुश्चन यह कह रहा है कि विदाउट एक्च्वल डिवीजन विदाउट लॉग मेथड हमको क्या वैलू फाइंट करनी है विएट वैलू फाइंट करनी है तो इसमें कोई प्राब्लम नहीं होनी चाहिए तू अपान सेव सेकंड 3 उपान सेवान पान सेवन अलडी इसमें लेड पान सेवन अब्सक्राइब गूंट करनी है तो इसमें रखर मुन हर सेकंड चाहिए तू अन हरा जाएगा second 3 upon 7 means 3 multiply 1 by 7 so 3 multiply the value of 1 by 7 it is 0.142857 again multiply 7 3 is a 21 5 3 is a 15 to 17 8 3 is a 24 or 125 3 2 is a 6 6 2 8 4 3 is a 12 3 1s a 3 1 4 so it will be 0.428571 now 4 upon 7 now 4 upon 7 it means 4 multiply 1 upon 7 so 4 multiply value of 1 upon 7 0.142857 and the ring is there just multiply so 7 4s are 28 5 4s are 20 22 8 4s are 32 and 34 4 2s are 8 or 8 3 11 4 4s are 16 1 17 4 1s are 4 1 5 so 0.571428 so 0.571428 multiply karna multiply to aapko aai jayega na after that 5 upon 7 after that 5 upon 7 so you know the value of 5 upon 7 5 multiply 1 upon 7 it means it means the 5 multiply 5 multiply 0.142857 and ring ring is there ok now just multiply 7 5s are 35 5 5s are 25 25 3 28 and 5 8s are 40 42 5 2s are 10 4 14 5 4s are 20 121 5 1s are 5 2 7 so 0.714285 and the last one is there 6 by 7 it is also same 6 multiply 1 upon 7 and write the value of 1 upon 7 so 6 multiply 0.142857 and now multiply so you will get 7 6s are 42 6 5s are 30 and 30 plus 4 34 6 8s are 48 and 48 or 4 1 second 34 6 8s are 48 or 48 3 51 now 5 carry 6 2s are 12 12 5 17 और 6 4s are 24 125 6 1s are 6 28 तो 0.857142 काहिए कालकुलेशन मिस्टेक हो तो चेक कर ले ना ठीक है बाकि इस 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 दा आंसर आप कुश्यन नम्बर 2nd परीशनल नम्बर के वार्म में रेप्रेजेंट करना है रेशनल नम्बर के वार्म में राइट करना है अगर दो डिजिट काने मैं उनमें से एक दिजिट पर रिक्रिंग है तो एक नाइन है उत्ने जीरो इसमें एक डिजिट पर रिक्रिंग पे तो 123 यह इसका अंसर हो जाएगा देखिए अभी हम साल्व करते हैं इसको बेसिंग मेख़ड से जो हमें अपने स्लूशन में करना है जो हमें कि फेयर में करना कॉपी में करना है तो फस्ट नमबर कि लेट एक्स इक्वल टू 0.6 बाद इसको हम राइट कर सकते हैं एक्स इक्वल टू 0.6666 डैडड़ डैज क्योंकि 6 से ही रिपीट हो रहा है रिक्रिंग इसी में लगी है तो इसका मतलब 6 से ही रिपीट हो रहा है ओके अगर रिक्रिंग एक डिजिट पे लगी है तो 10 से मल्टिप्लाई होगा अगर रिक्रिंग दो डिजिट पे लगी है तो 100 से मल्टिप्लाई होगा अगर रिक्रिंग 3 डिजिट पे लगी है तो 1000 से मल्टिप्लाई होगा इस चीज़ को आप ध्यान से समझेगा ठीक है तो च अब मल्टिप्लाइंग बाई 10 लिखा इसका मतलब मल्टिप्लाइंग बाई बोथ साइड एक साइड मनी करेंगे दोनों साइड में तो यह बन जाएगा 10X और जब इसको मल्टिप्लाइं करेंगे तो यह डिसिमल के पहले एक विजिट आ जाएगी यान की 6.6666 अब यह बन गया हमारा सेकेंड नंबर अब क्या करेंगे सेकेंड में से फर्स्ट को सब्ट्रेक्ट कर देंगे क्लिया तो सब्ट्रेक्टिंग subjecting first from second we get अब देखिए second से first को subject कर रहा है 10X से X कर देंगे 10X minus X एक बार में एक स्टेपिलिक देता है फिर इसको subject करेंगे तो 6 को 6 से 0, 6 ही आएगा और decimal के बाद के जितनी में डिजिट सेम है तो 6.0 आ गया अब ये क्या हो गया 9x equal to 6 clear x equal to 6 by 9 तो 2 3 जा 6 3 2 जा 6 और 3 3 जा 9 यह हमारा answer आ गया क्या x equal to 2 by 2 by 3 यह p अपान q के form में आ गया और p और q दोनों integer है अब ही हमने इसको direct solve किया तो तो 2 by 3 आया था ना ठीक है ट्रिक के माध्यम से किया था next अब हम देखते है second number second question इसी का second देखते है तो second में वही same चीज़ करेंगे let x equal to 0.47 7 के उपार एकिवल तो वही काम करना है यानि की x क्या हो गया 0.4777777 repeat कौन हो रहा है 7 ठीक है repeat हो रहा है हमारा 7 तो यह हो गया first number clear after that now multiplying by कितने मरिकरिंग लगी है एक digit पर तो 10 से ही multiply कर देंगे 10 x equal to अब जब इस पर multiply करेंगे तो decimal के पहले एक digit आ जाएगी यानि की 4.7777777 यह बन यह second फिर हो आई same process subtracting subtracting equation first from second तो second यानि की 10 x और minus x equal to यह आएगा 4.7777777 सब्टेट करेंगे तो 10 x minus x 9 x आया और इस से इसको सब्टेट करेंगे तो देखो 4 में 0,4 और 7 में 4, 7 में 4, 3, 4.3 और बागी के 7 से 7 से 7 से 7 सब्टेट होंगे तो 0 ही मिलता जाएगा यानि की हमको x की वैलू क्या मिल गई 4.3 अपान 9 clear अब इसको क्या करेंगे आगे बढ़ाएंगे इसको तो 43 43 अपान 90 डेसिमल हमने अटा दिया तो 43 अपान 90 इसका जो ट्रिक बताया था उसमें थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई थी गड़बड़ी क्या थी कि हमने 7 में 4 सब्टेट कर दिया था डिनॉमिनेटर में तो वो टोटल में से 47 में वो सब्टेक्ट होगा जिसमें रिक्रिंग नहीं लगी होगी तो 37 अपान और नीचे एक रिक्रिंग का एक नाइन और बिना रिक्रिंग वाले नमबर के लिए 0 ये था उसमें थोड़ा समस्ष्टेक थी बाकी नाव इट्स क्लियर बाकी के दोनों नमबर ओके तो दिस इस यूर एंसर नाव थर्ड देखते हम क्विश्चन नमबर थर्ड लेट वई सेम प्रासेस एक्स इक्वल टू 0.001 ती नोमर रिक्रिंग आए तो बस ले लेते हैं यानि कि एक्स की वालू है 0.001 फिर 001 फिर 001 ये चलता जाएगा क्योंकि यह रिपीटिड है मिल्टीप्लाइ अब कित्री प्रिक्राइग करने everything थाउजेंड तो थाउजेंड से मल्टिप्लाई करो थाउजेंड एक्स इक्वल टू अब इसमें थाउजेंड से मल्टिप्लाई करेंगे तो यह थ्री डिजिट बिफोर डेसिमल आ जाएंगे यानि कि 001 फिर से 001001 यह चलता जाएगा क्लियर अब इसको बना देते हम से के तो इसमें से इसको सब्टेट करेंगे तो अब दो आप समझ गए अब इसको मैं थोड़ा सा डायरेट करता हूं एक स्टेप यहां मिस कर देंगे अब इसमें सब्टेट करेंगे तो क्या मिलेगा देखो डेसिमल के पहले यह 001 है इसमें पहले कुछ नहीं है तो इसमें सब्टेट करेंगे हम तो बात की सारी डिजिट क्या हो जाएगी तो एक्स की वैलू क्या आजाएगी वन अपान 999 और यही मैंने आपको ट्रिक में बताया था कि इतने रिकरिंग लगी है उतने ही नीचे इतने डिजिट में रिकरिंग उतने ही नीचे 9 आजाएगे और उपर जो नंबर है वो नंबर आ जाएगा ठीक है तो देट इस यू इस सेंग रेप्रेजेंट एक्सपेस 0.99999 इन दा फॉर्म पी अपान क्यू आर यू सर्प्राइज बाई यूर एंसर जो एंसर निकलेगा क्या उससे आप सर्प्राइज हुए अगर हुए तो अपने फ्रेंड्स और टीचर्स में डिसकस करिए कि ऐसा ये क्यों आया तो पह किया लेट एक्स इक्वल टू 0.9 अब यह 9 के उपर हम रिक्रिंग रख सकते हैं कि यह रिपीट क्या हो रहा है 9 ही रिपीट हो रहा है इट मींस एक्स इक्वल टू 0.99999 यह हुए अब रिक्रिंग एक डिजिट पे लगी थी तो क्या करेंगे multiply by multiplying by 10 10 से कर दो तो यह 10x इक्वल टू अब इस पे करेंगे तो decimal के पहले एक 9 आ जाएगा 9999 अब यह फर्स्ट है सेकेंड है अब क्या करेंगे सब्ट्रेट कर देंगे सब्ट्रेक्टिंग फर्स्ट प्राम सेकेंड वी गेट सब्ट्रेक्ट करते हैं फर्स से से केंड को और सिक फर्स्ट से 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 केंड को ठीक है तो टैन एक्स माइनस एक्स और यह है 9.99999 देश माइनस 0.99999 यह है तो 10 एक्स माइनस एक्स 9 एक्स और यह क्या बचेगा 9.0 इट मिन्स एक्स इक्वल टू 9 अपान 9 और एक्स की वैलू हमें क्या मिन गई ही 1 और यह तो 1 नहीं था वन आ गया यहीं सर्प्राइजिंग था अब यह एक्स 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 और वाल क्यों आ रहा है आपने पिछली क्लासों में या साइंस और वगारा में कुछ पड़ी होंगी कि जैसे हम कोई नंबर होता है डिशिमल में 0.589 768 ऐसा कोई नंबर है और इसको हमें किवग्स दो डिजिट लेकी रखना है तो इसके बाद की डिजिट हम रिमूव करते हैं लेकिन रिमूव करने से पहले जहां तक हम डिजिट रख रहे हैं उसके बाद की तो यहां जो हमारा लिखा है 0.99 तो अगर हम यहां से इसको रिमूब करें तो यह एक कैरी देगा इसको तो 9 हो जाएगा 10 तो एक्चुली में यह 1 ही है ठीक है तो इसलिए हमको यह जो चर्प्राइ च्लीर में खरे स्क्राइ दोगिग्स आत्क लाराई है तो आपको डिवीजन करना इसका मतलब का सॉलूशन फाइड करना हमें यान्ञी 17 डिवाइड वाई 1 इसका डिवीजन फाइड करना हमें डिवीजन ठीक है तो मैं आपको इसकी डिजिट्स बता देता हूं क्यूंकि डिवीजन में बहुत टाइम लगेगा ओके तो देखिए इसका हम इस तरह से डिविजन करेंगे 17 से यहां पूरा आएगा नहीं चीक है यहां बगल में करना पड़ेगा तो मैंने यहां आपकी डिजिट लिख दिये गए हैं जिस से आप 17 को मल्टिप्लाई करकर के इसके नीचे आप लिखते जाएंगे यह पूरा बिल जाएगा बस अब हमें यह चिक करना कि कितनी डिजिट बाद यह रिपीट होगा यानि कि यह जो हमने सेवन लिखा लाज डिजिट डेसिमल में डेसिमल एक्सपंशन में तो यह सेवन डिजिट से जब 17 से मल्टिप्लाई करोगे उसके बाद रिमेंडर वन आएगा यहां ज 16 16 डिजिट बाद यह फिर से रिपीट होगा यानि कि इसके बाद फिर से आ जाएगा जाएगा तो अगर आप इसको दो डिजिट चार डिजिट 5 6 7 8 10 12 यहां तक करते तो उसके बाद आप अपना हिम्मत हार जाती कि यह तो आई नीरा लगता है यह नान टर्मिनेटिंग है फाल एक्चुली में वो टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग भी है तो आपको 16 डिजिट तब चेक करना पड़ेगा ठीक है तो यह डिवाइडिशन आपको 16 डिजिट तब करना पड़ेगा और लिखना क्या इसमें कुछ Smellshear, perform the division, check your answer and what can the maximum number of digits be in the repeating blocks? तो the maximum number of digits, maximum number of digits in repeating blocks equal to 16, 16 digits के बाद यह repeat होगा, इसको आप पूरा solve करियेगा, यहां मैंने value रग दिया है, ठीक है, तो अब इसके बाद अगला जो आएगा, 17, 5, 85 यहां आगे write करेंगे, decimal लगई है, यह 90 हो जाएगा, फिर 85 इससे यह बढ़ता चला जाएगा, लाज 16 विजिट तक जाएगा, ठीक, उसके बाद फिर सही है, प्रोसेस पूरा है, वापस repeat होने लगएगा, ओके, तो इसको बाकी का complete करना आपका काम है, चलिए next question में चलते हैं, जेकिए, question number 6 क्या बोल रहा है, लुक अट दा सेवरल एक्जाम्पल्स आफ रिशनल लंबर्स इन दा फॉर्म प अपन क्यू वेर पी अन क्यू आर इंटीजर विद नो कॉमन फैक्टर्स अधर दन वान और हैं तर्मिनेटिंग डिशी मग्डू रिप्रेजेंटेशन एक्सपैंशन कैन यू गेस वाट पा हएं ठीक है और वो टर्मिनेटिंग डिशीमल होने चाहिए तो यह सारे की सारे जो च्युक्nost इस प्रापअटन लिख सकते हैं नाइन अपान हंड्रेड लिख लो इनका भी दोनों का क्या है तो देखें इसको जब लिखते हैं तो यह यह थर्टीन अपान टू मल्टिप्लाइटू हो जाएगा और जब इसको लिखेंगे तो थ्री अपान 5 x 5 x 2 x 2 और यह 9 अपान 100 तो 9 अपान 5 x 5 x 2 x 2 इनको आप डिवाइड करके आप चेक कर सकते हैं जब इनको आप डिवाइड करेंगे तो इनके डिवाड़िशन में आपको टर्वनेटिंग डेशिमल में यानि कि इनका कहीं न कहीं इंड हो रहा होगा ठीक है आफ्करदिशिमल 3D तक जाएगा फोर डीजिट कोई उड़ीट सीर इनका इन्ड हो रहा होगा तो इनकी प्रापर्टे में हमने क्या देखा कि जो डिनॉम्डेकर है डिनॉम्डेकर यह Q Q , तो ये तब terminating हो रहा है जब Q two और फाइ서 इस नम्बर जिसमें Q if q equal to 2 to the power a and 5 to the power b यानि कि 2 की पावर में 5 की पावर में यानि कि 2 की पावर में 5 की पावर में यानि कि 2 की पावर 5 के multiple होगा अगर q then p upon q is rational is rational लिखो या terminating is terminating कुछ रादू rational नहीं लिखेंगे is terminating terminating if q equal to 2 upon a multiply 2 upon 5 5 to the power b 2 to the power a multiply 5 to the power b then p upon q is a terminating decimal expansion terminating decimal expansion ठीक है अगर q इस फार्म में आता है तो आप बीना देखें उसको बता देगे कि यह terminating है solve करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब आते हैं हम अगली question question number seven question number seven is saying write three numbers whose decimal expansion are the non terminating non recurring तो कोई भी three number आम write करेंगे additional form में जो terminating भी नहीं होंगे रिकरिंग भी नहीं होंगे यानि कर रिपीटिंग भी नहीं होंगे तो यह आप खुछ से भी write कर सकते हो कोई से भी number जैसे 0.101 अगली बार double 01 फिर 101,0001 फिर 0001,0001,401,401,401,Dead,Dead,Dead,Dead,Dead करेंगे इसमें पताू, recurring किसमें लगाओंगे इसमें लगाओगे, तो इसके पाद इस दुबारा नहीं आ रहा है जीरो वन जीरो में लगाओगे तो यह दुबारा नहीं आ रहा है ठीक है तो यह नान टर्मिनेटिंग नान रिक्रिंग नान रिपीटिंग ठीक है दूसरा लिखो दूसरा इसी तरह लिखो कोई सभी नमबर ले लो भाई 0.47474747 ऐसे बढ़ाते चले जाओ यह भी नान रिपी सब्सक्राइब करते हैं जरूरी नहीं कि जो हमने लिखा आपको वही राइट करना है अब आते हम कुश्चिन नमबर एट Q8 is saying find the 3 irrational number between 2 rational number 5 upon 7 and 9 upon 11 तो 5 upon 7, 9 upon 11 को जब हम डिवाइट करेंगे तो हमें ऐसा decimal expansion मिलेगा 0.714285 और इसके बाद इफिर से repeat होने लगेगा तो हम देश में recurring लगा दी 0.81 फिर से 81 फिर से 81 ये बार बार 81 ही आएगा तो हमने 81 में recurring लगा दी अब इनके बीच में हमें 3 rational number find करना है तो first लिखो देखो ये 0.71485 से है तो अगला वाला हम क्या कर दी 0.72 कर दो 73 कर दो 74 कर दो 0.724285 फिर अगला 2 0.0.734285 अब इसमें किसमें recurring लगा सकते हैं 7 में लगाएंगे तो 123456 फिर से ये नहीं आएगा या फिर अगर इसको चेंज करना हो तो दूसरा number कर सकते हो 720041 अगला करो 7200041 ऐसे कोई भी number लिख सकते हो इनके बीच में आने चाहिए देखो ये 0.81 तो नहीं आ रहा ना सेकेंड अगला लिखो 0.7400458 कुछ भी लिखो फिर अगला 740087744087 इस तरह से कोई भी number लिखा आप अपने आप से भी लिख सकते हो लेकिन बस ये याद रखना इन दोनों के बीच में ही number हो थार्ड लिखो 0.676121 अगली बार 761211 इसी तरह से इसको बढ़ाते चल जाओ तो इन दोनों के बीच में ही number होना चाहिए तो यह आपका हो गया question number 8 अब आखरी question question number 9 इसमें क्या करना हैं को classify the following numbers are rational और irrational तो सबसे पहले किसी भी है तो यह साफ साफ आपको रूट 23 दिख रहा है इर्रेशनल कि यह किसका स्क्वार रूट होता है तो यह क्या हो जाएगा फिप्टीन क्या है रिशनल है वाई नहीं greater анami तक हम ने बताया है कि अल्एकंतर कि फार्म में लिख सकते हैं चासरी यह यह चाहिए को लिख सकते है जीरो पॉंट 278 478 यानि कि 478 रिपीट हो रहा है repeating है तर्मिनेटिंग है तो इसको भी हम लिख सकते हैं यह पनक्यू के फॉर्म में यानी कि यह रिशनल लंग कि यह यह आपको साब दिख्राइब टर्मिनीट हो रहा है ना रिपीट हो रहा है तो यह रिशनल हो जाएगा तो आज की कथा यहीं पर समाप्त होती है और आपकी एक्सरसाइज 1.3 भी समाप्त होती है मिलते हैं अगली एक्सरसाइज 1.4 में